StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, हमारे external affairs minister S Jaishankar साहब, आपने देखा होगा कि पिछले कुछ दिनों से लगातार खबरों में बने हुए हैं, स्पेशली यूएस के अंदर जो पूरा 10 दिन का दौरा था उसके अंदर उन्होंने कई ऐसी बातें कही थी जिसको लेकर काफी ज्यादा चर्चा हुआ था देश के अंदर, विदेश के अंदर। लेकिन यहां पर क्या हुआ है कि जैसे ही वो भारत लौटे तो उन्होंने गुजरात का दौरा किया। मैं आपको बताऊंगा आगे गुजरात के अंदर हुआ क्या है, लेकिन वहां पर अगेन उन्होंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीच बोली है और उसके अंदर कंपेयर किया है भारत के IT को पाकिस्तान के IT से। भारत का IT जो है हम उसको कहते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, बहुत तेजी से भारत के ग्रोथ में मदद कर रहा है, लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान के ग्रोथ में जो मदद कर रहा है वो है आपका international terrorism. यहां पर आप देख सकते हो, no country practices terrorism like Pakistan does, ऐसा s Jaishankar साहब ने कहा। इसको डिटेल से बताऊंगा मैं आपको कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, प्लस साथ ही साथ हम थोड़ा सा कंपेयर करेंगे कि भारत की जो ग्रोथ है वो किस तरीके से IT के द्वारा पुश की जा रही है और दूसरी तरफ s Jaishankar ने जो कहा है पाकिस्तान को लेकर उसके क्या मायने हैं। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, 6 अक्टूबर को UPSC का ये जो Batch है वो क्लोज हो जाएगा। अगर आप UPSC की तैयारी करना चाहते हैं और बेस्ट गाइडेंस लेना चाहते हैं at a very affordable rate, just 19,000 rupees में आपको ये पूरा कोर्स मिलेगा by using the code Ankit live हमारे वेबसाइट और ऐप पर। और इसके अंदर आप देख सकते हो Live Classes दिए जाएंगे, 900 प्लस आवर्स नोट्स दिए जाएंगे, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपके मेंस exam के लिए, कई सारे फीचर्स हैं Prelims के लिए, और साथ ही साथ यहां पर आपको मेंटरशिप भी दिया जाएगा। कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम है, कभी भी आप अपने मेंटर से पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। जैसा कि मैंने बताया, s Jaishankar साहब ने IT vs IT का एक जाइब लिया है पाकिस्तान। देखो जाहिर सी बात है उन्होंने पाकिस्तान का डायरेक्टली नाम नहीं लिया, लेकिन एक नेबरिंग कंट्री करके उन्होंने संबोधित किया और जाहिर सी बात है यह पाकिस्तान की तरफ ही इशारा था। उन्होंने कहा कि an expert in international terrorism Pakistan को, और वहीं भारत को कहा expert in information technology. Actually हुआ क्या है कि जब वो यूएस के दौरे से भारत लौटे तो अभी आपको पता होगा नवरात्रि का समय चल रहा है, गुजरात के अंदर जो गरबा है, बहुत सारी एक्टिविटीज की जाती हैं और काफी मजा भी आता है, मैं भी वहां पर रहा था। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो कि जो s Jaishankar साहब हैं वो लगभग 52 एम्बेसडर्स और हाई कमिश्नर्स के साथ एक विजिट पर गए हुए थे वडोदरा के अंदर। मतलब कि हमारे जो खुद के एम्बेसडर्स हैं, हाई कमिश्नर्स हैं अलग-अलग देशों में, वो यहां पर आए और, और जाहिर सी बात है उनका डायरेक्ट जो उस मिनिस्ट्री के अंदर होते हैं जितने एम्बेसडर्स, वो होता है हमारा एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री, और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री के जो मिनिस्टर हैं वो s Jaishankar साहब हैं। तो वो यहाँ पर दौरे पर गए हुए थे, उन्होंने कुछ स्पीच भी दिया। इनफैक्ट जो उनका स्पीच था वो हिंदी में था, यूजुअली आपने देखा होगा वो ज़्यादातर इंग्लिश बोलते हैं, लेकिन ये पूरा स्पीच उनका हिंदी में था और आप देख सकते हो इसका जो थीम था वो ये था, rising India and the world foreign policy in the Modi era. तो नरेंद्र मोदी जी के कार्यकाल में जो भी फॉरेन पॉलिसी अपनाई गई, किस तरह से क्या हुआ, उसी के अंदर यहां पर उन्होंने भाषण दिया और यहां पर उन्होंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताई। सबसे पहले उन्होंने ये कहा कि पहले जो अंडरस्टैंडिंग थी वर्ल्ड की terrorism को लेकर वो काफी ज्यादा चेंज हुई है अब, क्योंकि आपने देखा भी होगा जो प्राइम मिनिस्टर मोदी उन्होंने कई बार इस चीज को रिपीट किया है कि वेस्टर्न कंट्रीज को, यूएस या फिर यूरोपियन कंट्रीज, उनको terrorism के बारे में कुछ ज्यादा समझ नहीं आता था पहले। लेकिन हुआ क्या, नाइन इलेवन, नाइन इलेवन के बाद यूएस को रियलाइज हुआ कि terrorism जैसी भी कोई चीज होती है और उसके बाद यहां पर कई सारी चीजें की गई। लेकिन अभी भी अगर आपको पता हो तो यूएन के द्वारा कोई एक डेफिनेशन नहीं दिया गया है terrorism को लेकर। बार बार प्राइम मिनिस्टर मोदी इस चीज को रिपीट करते रहते हैं हर जगह। उनका यह भी कहना होता है कि हमें यहां पर गुड terrorism बैड terrorism का जो अंतर है उसको खत्म करना पड़ेगा और terrorism को बहुत सख्त तरीके से निपटने की आवश्यकता है। तो ये बार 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 भारत की तरफ से कहा जाता है, लेकिन अभी भी यूएन के अंदर कोई एक स्ट्रिक्ट डेफिनेशन आपको terrorism की देखने को नहीं मिलेगी। और इसीलिए यहां पर s jaishankar साहब ने इस चीज को रिपीट किया और कहा कि यहां पर वर्ल्ड की जो पहले अंडरस्टैंडिंग होती थी terrorism की, अब वो काफी हद तक चेंज हो चुकी है। उनको समझ में आने लगा है कि यहां पर terrorism जो है वो सिर्फ भारत या फिर बाकी के देशों के लिए खतरनाक नहीं है, उनके खुद के लिए भी खतरनाक है। The world is not tolerating it any more, countries using terrorism are under pressure. और जाहिर सी बात है, जब विश्व को ये चीज रियलाइज हो रहा है तो जहां जहां से जो terrorism उत्पन्न होता है उनके ऊपर काफी प्रेशर भी दिया जाता है। इसके अलावा s jaishankar का यह भी कहना था कि भारत तो terrorism को बहुत लंबे समय से झेलता आ रहा है। आपको पता ही है आजादी के बाद से ही जो पाकिस्तान जिस रास्ते पर चला गया उसकी वजह से भारत को काफी नुकसान हुआ है। नुकसान इन अ सेंस कहने का मतलब यह है कि ना तो पाकिस्तान अपनी खुद की भलाई कर पाया है और ना भारत की भलाई कर पाया है, और इसकी वजह से इसको हमें यहां पर निपटने की आवश्यकता है। तो यहां पर भारत को इसके बारे में तो पहले से पता था, लेकिन विश्व को इसके बारे में काफी रिसेंटली पता हुआ है। साथ ही साथ उनका यह भी कहना था कि no other country practices terrorism in this manner, मतलब जिस प्रकार से पाकिस्तान terrorism को प्रैक्टिस करता है कोई भी देश इस तरह से तो प्रैक्टिस नहीं करता है। स्पेशली आपने देखा होगा चाहे गल्फ कंट्रीज हो, मलेशिया हो, कोई भी आप देश देख लो जहां पर मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज हैं, जिस प्रकार से पाकिस्तान के द्वारा खुद की सरकार की मदद से, उनके आर्मी की मदद से terrorism को फैलाने की कोशिश की जाती है, और ऐसा कभी किसी के द्वारा नहीं किया गया। और स्पेशली 26/11 का जो अटैक हुआ था उसके बाद तो भारत को यहां पर क्लियर कर देना चाहिए पाकिस्तान को कि अगर वो किसी प्रकार का भी terrorism फैलाएगा भारत में तो उसकी एक कड़ी कार्रवाई जो है वो की जाएगी। इसके अलावा उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया और बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल दिया कि किस तरीके से बांग्लादेश में अगर आप देखोगे, क्योंकि बांग्लादेश भी 1971 के पहले ईस्ट पाकिस्तान था, पाकिस्तान का ही हिस्सा था, लेकिन यहां पर क्या हुआ, फाइनली भारत ने और बांग्लादेश ने एक बॉर्डर एग्रीमेंट किया। पहले क्या होता था कि बहुत सारे टेररिस्ट एक्टिविटीज होती थी नॉर्थ ईस्ट के अंदर, बहुत प्रॉब्लम होती थी, लेकिन हमने क्या किया, बॉर्डर एग्रीमेंट कर लिया। और उसके बाद जो एक्सट्रीमिस्ट एक्टिविटीज़ हैं बॉर्डर पर नॉर्थ ईस्ट के अंदर फैलाने की कोशिश की जाती थी हमारे भारत के अंदर, वो कंप्लीटली यहाँ पर स्टॉप हो गई एक प्रकार से। तो ये एक अच्छा एग्जाम्पल होता है। तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान को भी ये चीज़ करना चाहिए, जो बॉर्डर प्रॉब्लम्स हैं सारी चीज़ों को निपटा कर terrorism को खत्म करने की कोशिश करनी चाहिए और तभी पाकिस्तान जो है वो आपका आगे बढ़ पाएगा। इसके अलावा क्योंकि यहाँ पर s jaishankar साहब जो बाकी के एम्बेसडर्स हैं, हाई कमिश्नर्स हैं, उनसे यहाँ पर मुलाकात कर रहे थे, उन, उन्होंने स्पीच में एक बहुत ही अच्छी बात ये भी बोली कि आपने देखा होगा जो रशिया यूक्रेन का वॉर चला उसके बीच में आपने देखा होगा किस तरीके से यूएस हो गया, वेस्टर्न कंट्रीज हो गई, यूरोपियन कंट्रीज हो गई, वो भारत पर लगातार प्रेशर बना रहे थे कि आप रशिया को कंडेम करो, रशिया से कोई भी व्यापार ना करो, कुछ भी मत करो। लेकिन यहाँ पर s jaishankar साहब का कहना था कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार है, उन्होंने यहाँ पर जो भी प्रेशर था उसको हेड ऑन लिया, उसके नीचे हम दबे नहीं। और भारत के लिए क्या इंपॉर्टेंट था, अगर हमें सस्ता क्रूड ऑयल चाहिए था हमारे इकोनॉमी के लिए, हमारे लोगों के लिए, तो वो हमने यहाँ पर किया है। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं हमें वो फेस करनी पड़ेगी। वो s jaishankar साहब सारे जो बाकी के एम्बेसडर्स हैं भारत को जो रिप्रेजेंट करते हैं अलग अलग देशों में, उनको यहाँ पर ये सारी चीज़ें बोली। इसके अलावा आपने ये भी देखा होगा कि s jaishankar साहब जब यूएस गए थे, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, अभी 10 दिन का पूरा दौरा था, तो वहां पर भी उन्होंने एक प्रकार से यूएस को लेकर क्वेश्चन किया कि यूएस पाकिस्तान का जो रिलेशनशिप है, क्योंकि यहां पर जो अमेरिकन कम्युनिटी है, इंडियन अमेरिकन कम्युनिटी है वॉशिंगटन में, उसमें वो संबोधित कर रहे थे, लोगों से बात कर रहे थे, उनसे क्वेश्चन पूछा गया कि जिस प्रकार से यूएस के द्वारा एफ सिक्सटीन फाइटर जेट दिया जा रहा है उसको लेकर आपको क्या कहना है। तो यहां पर s jaishankar साहब ने क्लियर तौर पर कह दिया कि जिस प्रकार का रिलेशन रहा है पाकिस्तान यूएस का, ना तो उसको उससे पाकिस्तान को फायदा हुआ है और ना ही अमेरिकन इंटरेस्ट को फायदा हुआ है। जो अमेरिका बार बार बात कह रहा है कि हम एफ सिक्सटीन दे रहे हैं, इसका कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन उनको समझना चाहिए कि विश्व फुलिश नहीं है, मतलब कि हम कोई बेवकूफ़ नहीं है। आप जिस तरह का एफ सिक्सटीन प्रोवाइड कर रहे हो काफ़ी पावरफुल है और कहां पर उसका इस्तेमाल किया जाएगा हम सबको पता है। डोनाल्ड ट्रंप के दौरान आपको याद होगा कि यहां पर जो एफ सिक्सटीन के मेंटेनेंस के लिए पूरा प्रोग्राम चला करता था फोर फिफ्टी मिलियन डॉलर का, डोनाल्ड ट्रंप ने उसको खत्म कर दिया था। लेकिन यहां पर बाइडन ने वापस से यहां पर एफ सिक्सटीन देने का निर्णय लिया। तो एक प्रकार से यह भी माना जा रहा था कि क्योंकि भारत रशिया को पूरी तरह से कंडेम नहीं कर रहा है, इसकी वजह से यहां पर एक प्रकार से प्रेशर बनाने की कोशिश की जा रही है भारत के ऊपर कि पाकिस्तान को जो है एफ सिक्सटीन दिया जा रहा है। लेकिन यहां पर यूएस का कहना है कि नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बट आई होप कि ये सारी चीजें आपको जियोपॉलिटिक्स के अंदर क्या-क्या चलती हैं वो धीरे-धीरे समझ में आ रहा होगा। अब मैं यहां पर आता हूं कि भारत की IT और पाकिस्तान की IT. सबसे पहले अगर हम बात करें IT, देखो IT का मतलब है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इसके अंदर सारी चीजें आती हैं, जैसे IT से related services, IT enabled services हो गया, ई कॉमर्स हो गया, सॉफ्टवेयर हो गया या फिर हार्डवेयर प्रोडक्ट्स हो गया, जो भी हम यूज करते हैं ये सब कुछ आपका IT का ही पार्ट है। और आज के डेट में जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चाहे गवर्नमेंट से लेकर बिजनेस से लेकर कहीं पर भी, अगर हमें एफिशिएंसी चाहिए, इकोनॉमिकल होना चाहिए, तो हमें यहाँ पर IT की मदद लेनी ही पड़ती है। और जिस प्रकार का गवर्नेंस आज के डेट में देखने को मिल रहा है भारत के अंदर, आप देखिए आप ये वीडियो एक मोबाइल के माध्यम से देख पा रहे हैं। हमारा जो UPSC का कोर्स है वो यहाँ पर ऑनलाइन दिया जा रहा है और बेस्ट चीजें प्रोवाइड की जा रही हैं। ये सब कैसे पॉसिबल है? ये तभी पॉसिबल है जब भारत में IT flourish कर रहा है। इसके अलावा यहाँ पर IT sector का अगर हम रोल बताएं भारत का, तो आप देख सकते हो 1998 में जो IT sector है, वैसे तो IT sector 1990 से थोड़ा स्टार्ट हो गया था और तेजी से फैलने लगा, लेकिन 1998 में इसका कंट्रीब्यूशन जीडीपी में सिर्फ 1.2% हुआ करता था और आज के डेट में 10% से भी ज्यादा कंट्रीब्यूशन सिर्फ IT का हमारे जीडीपी में देखने को मिलेगा। इसी से आप समझ सकते हो कि IT कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है भारत के लिए, क्योंकि यहां पर आप देख सकते हैं कि जो टोटल रेवेन्यू था IT का 2019 में, इट वाज 180 बिलियन डॉलर और इसमें से लगभग 100 बिलियन डॉलर जो IT services है वो हमने एक्सपोर्ट किया था। और एक्सपोर्ट की जब हम बात करते हैं तो 2/3 जो एक्सपोर्ट है भारत का IT services का वो अकेले यूएस के अंदर जाता है। और हमारी वर्कफोर्स अगर आप देखोगे IT के अंदर, इट इज 4.3 मिलियन एम्प्लॉयज, मतलब 43 लाख एम्प्लॉयज IT sector के अंदर आपको देखने को मिलेगा। और बताया जाता है कि जो डिजिटल इकोनॉमी है भारत की 2025 तक वो 1 ट्रिलियन डॉलर तक चली जाएगी। जो इंडियन इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज है वो 152 बिलियन डॉलर तक चली जाएगी 2025 तक। ऑलरेडी सरकार ने 100% एफडीआई अलाउ कर रखा है ऑटोमेटिक रूट के माध्यम से। मतलब कि हमारा फोकस कहाँ है? हमारा फोकस है देश को आगे बढ़ाने में, IT को और ज्यादा पुश करने में। लेकिन अगर आप पाकिस्तान का देखो तो पाकिस्तान इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बजाय बार बार terrorism के ऊपर फोकस करता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी आप देखो ना, यूएन के अंदर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ गए, वहां पर उन्होंने स्पीच दिया और उस स्पीच के अंदर क्या कहा कि पाकिस्तान जो है वो अफगानिस्तान के अंदर हो रहे terrorism को लेकर बहुत परेशान है, बहुत ज़्यादा चिंतित है। आप खुद सोचिए, पाकिस्तान यहाँ पर अफगानिस्तान को लेकर कह रहा है, वहाँ पर उनका कहना है कि हमारी जो पॉपुलेशन है पाकिस्तान के अंदर वो यहाँ पर खतरे में है बिकॉज ऑफ अफगानिस्तान, वहाँ पर जो तालिबान है, क्योंकि आपने देखा होगा रिसेंट टाइम्स में पाकिस्तान और तालिबान के जो रिश्ते हैं उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई हैं। लेकिन शहबाज शरीफ ये बोलना भूल गए कि किस तरीके से आज भी यहाँ पर उनकी जो सरकार है, उनकी जो मिलिट्री है, वो एक प्रकार से मदद करती है terrorism को, terrorism को फैलाने में। भारत के अंदर, जम्मू कश्मीर के अंदर जिस तरीके से पेनिट्रेशन किया जाता है terrorism के माध्यम से, यहाँ पर आतंकवाद फैलाने की कोशिश की जाती है, उसके बारे में बताने में यहाँ पर शहबाज शरीफ नहीं आए। आज के डेट में भी एक प्रकार से सॉफ्ट कॉर्नर है, जो पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट है उनका एक सॉफ्ट कॉर्नर है terrorism की तरफ, टेररिस्ट की तरफ, और इसीलिए यहाँ पर उनको भी खतरा होता है। आप देखते होंगे आए दिन यहाँ पर पाकिस्तान में खबर आती है, इधर ब्लास्ट हो गया, वहां पर कुछ हो गया। तो ये सब क्या है? अगर आप ये सोचते हो कि भारत को नुकसान करोगे तो अल्टीमेटली जो पर्सन टेररिस्ट है, आतंकवादी है, क्या वो आप ही के देश में आतंकवाद नहीं फैलाएगा? अगर आप ऐसा सोचते हो नहीं फैलाएगा तो आप बहुत बड़ी भूल कर रहे हो। तो कहीं ना कहीं यहां पर कंक्लूजन यही निकलता है कि प्रेजेंट में अगर Pakistan को आगे बढ़ना है तो उनको सबसे पहले जो पुरानी मिस्टेक्स हैं उनको ओनरशिप लेना पड़ेगा, मानना पड़ेगा इस बात को, और आगे कहना पड़ेगा कि अब हम अब हम इसको सपोर्ट नहीं करेंगे, ताकि फ्यूचर में जो ब्लड शेड है, खून है, उसको बहना हम रोक सकें। साथ ही साथ Pakistan की जो पावर सर्कल्स है, मतलब जो इस्टेब्लिशमेंट है, उनको यहां पर ओनरशिप लेनी पड़ेगी और एक प्रकार से जो short term political gain, economic gain के लिए उनको terrorism को रोकना ही पड़ेगा। उनको अपने आप को ही यहां पर एक प्रकार से मूर्ख नहीं बनाना है, उनको जेन्युइन डिस्कशन करना है किस तरीके से पीस को प्रमोट किया जाए, डेवलपमेंट को प्रमोट किया जाए पूरे रीजन में। क्योंकि एक बहुत दुख की बात है कि पाकिस्तानी जो यूथ है, युवा है Pakistan के अंदर, उसको एक सिविल और मिलिट्री रूल के तहत terrorism की तरफ ढकेला जाता है रादर देन उनको एक अच्छा फ्यूचर देने के लिए। तो कहीं ना कहीं I hope कि इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों यहाँ पर जो s jaishankar साहब का कहना था उसका एक पूरा सारांश जो है वो आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम IT वगैरह इंटरनेट की बात कर रहे हैं, क्या बता सकते हो इंटरनेट के अंदर सबसे पहला सर्च इंजन कौन सा था, क्या बता सकते हैं इन चार ऑप्शन में से? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डाला करता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया upsc की तैयारी अब आप कर सकते हैं by using the code Ankit live, क्योंकि सिर्फ नाइनटीन थाउजेंड में ये पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।